या aiming अर्व आर्जसिस आंज हम छाचिय बनाएंगे चाचिय उत्राफर्णि की फेश्टिस इसके लिए मैंने चाओन भेगांगे रखेंगे देखिए इस तरह से ये तरहुंगे पानी निघा लंगे दि si मेति का तड़का लगाएंगे, इसके लिए मैं लस्टी रखी हुए या अधा एक लो लस्टी है, लस्टन अधरक जीरे का पेश माय कर खाऊ है, ली मिट्ची भी कुटी हुए है, छाची को मैं कुक्कर में बनाऊंगी, छाची बनाने के लिए कुक्कर मैं में स्रसों का तेल इसको मैं शर्षूंगे तेल ना बनाना चाहिए जैसी तेल गरब हो जाएगा मैं मेथी का तरका लगाऊंगी फिर डालूंगी प्यांच क्याहस कोते ही जैसी क्याहस ढूंगए अब मैं इसमें डालादानी लस्तफर अबरी का पेस्ट और इसमें हरी नुस्ती भी खूपर रखे अब bete टमाटर डालूंगी, टमाटर, चाउं, चाउंलों को मसाले के साथ भूल लिया है, आप इसमें डालूंगी सुक्की मसाली, देखें फर्ण इस तरह से, एक नमक, स्वादनिशाद, हल्दी पाउडर, धन्या पाउडर, लाल मिल्सु, मिल्स हमने पहरी में रखी है, इसमें हरी मिल्स रखने हैं, इसको डालेंगे पानी, इसको हम पानी में एक शिटी रखा देंगे, इसमें हमने पानी डाला है, जितना की चाउन ठीक से भीग जाएं, चाउन उसे थोड़ा पान डालेंगे, और इसमें हम एक शिटी लागा लेंगे, एक शिटी लागाने के बाद इसको हम फिर आगे दिखाएंगे, वो कैसे करतें, चाउन पाने के लिए चाउन में एक शिटी लागा लेंगे, आप इसको रस्की में पकाऊंगे, हमारी चाउन पक शुगे, देखे इस तरह से, आप इन पके वे चाउनों में रस्ती मिलाँगे, देखे इस तरह से, आप इन चाउनों को रस्ती के साथ पका दूँगे, उनको मेडियमाद पगाऊंगे, इन चाउनों को मेडियमाद पर 20 मिनट के लिए, चाउनों को में बनाना चाहिए, और चाउनों को में बनान से पहले एक घंटे के लिए बिखा कर रखना चाहिए, और चाउनों को में चोटे साइस की चाउनों का यूज़ करना चाहिए, चाउनों में हमें लसन, हरी मिर्ची और अधरक का पेस्ट डालना चाहिए, हरी मिर् और गड़वाल में पन्योग छत्य बन चुके हैं देखिए फ्रेंट्स करें अब इसको सर्व करने हमने छत्य को सर्व करा है अगर आपको यह रैस्पी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल राधर को सब्सक्राइब करें फ्रेंट्स आप पीज रैस्पी के एक बार बना के देखना ट्राइ जरूर करना छचे खाने में बहुत ही अच्छा होता है थैंक्स प्रेंट्स